अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये क्लास नंबर तीन है। इसके अलावा मैं क्लास दो अपलोड कर चुका हूँ और आज ही दिन मैंने दूसरी क्लास अपलोड की है, तो वो भी देख लें, और आज ये तीसरी अपलोड कर रहा हूँ। यहाँ से छोड़ी थी वहीं से शुरू करता हूँ। इस क्लास के बहुत ही ज़रूरी है। मैं इस क्लास के अंदर आपको वो चीज़ें बताऊँगा जो आप लोग उधर से पूछते रहते हैं और आप लोगों को मिलती नहीं है। और इसके अलावा मैं आपको इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप लोग चाहते हैं कि पिक्सल लैब के अंदर हम इस्तेमाल करें, तो वो मुझसे लोग पूछते रहते हैं सर ये कहाँ से लेनी है और वो कहाँ से लेनी है, तो वो भी इस क्लास के अंदर मैं बता दूँगा। तो ये आज क्लास ज़रूरी है। ये उर्दू डिज़ाइनर ऐप मैं खोल रहा हूँ, ये अभी खुल जाएगी। मेरा इंटरनेट शायद स्लो चल रहा है इसलिए थोड़ा टाइम लिया। तो जैसे ये खुल जाती है तो मैं आपको बताता हूँ। तो सारे ऑप्शन मैंने ये बता दिए थे और इस पर हम काम करते वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से मैंने छोड़ी। फिर मैं कोई भी साइज़ लेता हूँ, यहाँ से ये पोर्ट्रेट वाला साइज़ ले लेता हूँ। जैसे ये खुल जाएगी तो उसके बाद मैंने आप लोगों को यहाँ बैकग्राउंड के बारे में बता रहा था। ये ऑप्शन सारे तब आएंगे जब इंटरनेट ऑन होगा। तो बैकग्राउंड वाला ऑप्शन मैं फ़िलहाल खोल देता हूँ। अल्लाह करे अब ये ऑप्शन खुल जाए, क्योंकि इंटरनेट पर बाज़ औक़ात ये खुलते हैं, ये बाज़ औक़ात नहीं खुलते। सर्टिफिकेट्स वाले में ऑप्शन में आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ पे सर्टिफिकेट्स, ये देखें, सर्टिफिकेट से काफ़ी सारे फ्रेम्स जो आप लोग ढूंढते रहते हैं, आप लोगों को मिलते नहीं हैं। मिसाल के तौर पे आपने बनाई हुई है, आपने किसी को सर्टिफिकेट बना के देना है, तो यहाँ पे बैकग्राउंड बने बनाए आप लोगों को मिल जाएंगे। यहाँ लोड करके जितने भी आपको बैकग्राउंड चाहिए वो आप लोग यहाँ से ले सकते हैं। उनको बेशक बाद में पिक्सल लैब में इस्तेमाल करना चाहें, कहीं पे भी इस्तेमाल करना चाहें, इन बैकग्राउंड को कर सकते हैं। तो फ़िलहाल यहाँ पे ये तकरीबन बीस तीस बैकग्राउंड दिए हुए हैं, आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आप लोगों को एक खोल के दिखा देता हूँ। ये वाला या कोई या ये, ये वाला, ये सिर्फ खाली सर्टिफिकेट का बैकग्राउंड है। इसको आप लोग इस्तेमाल करके डाउनलोड करके अपने काम में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे आप अपने स्टूडेंट का नाम लिख सकते हैं, नीचे अपने सिग्नेचर कर सकते हैं, और सिग्नेचर करने का भी आसान तरीका होता है, वो भी इंशाल्लाह किसी वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। तो ये एक सर्टिफिकेट हो, इसको आप पिक्सल लैब में चाहे वहाँ पे भी इस्तेमाल करना है चाहे कर सकते हैं, यहाँ पे कहीं पे भी कर सकते हैं। इसको फुल करके यहाँ पे बैकग्राउंड के तौर पे सेट कर लें, इसको ऐसे फुल बड़ा कर लें और इसको पकड़ के यहाँ पे रख लें। तब ये देखें, ये बैकग्राउंड के तौर पे सेट हो रहा है। उसके बाद इसके ऊपर तहरीर वगैरह लिखना चाहें तो वो इंशाल्लाह जब हम तहरीर के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको आसानी से समझ आ जाएगी। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, बस सिर्फ आपने यहाँ से डी सेलेक्ट कर और डी सेलेक्ट करने के बाद ऐड न्यू पे आ जाना है, और ऐड न्यू के आने के बाद यहाँ पे ऐड टेक्स्ट, यहाँ पे ऊपर अंग्रेज़ी के अंदर ऐड टेक्स्ट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पे मुशक्क़त हो रही है तो इसको पिक्सल लैब में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसका आसान तरीका मैं आपको आगे बता देता हूँ। उसके बाद मैं फ़िलहाल आगे चलता हूँ। आगे मैं आप लोगों को मज़ीद जो बैकग्राउंड्स हैं वो भी बताता हूँ। मैंने आपको सर्टिफिकेट्स के बारे में बता दिया है। इसके अलावा और भी यहाँ पे काफ़ी सारी ज़बरदस्त चीज़ें हैं।
फ़िलहाल मैं बैक पे आ जाता हूँ। फ़िलहाल मैं जो कैटेगरी है थ्री डी वाली सिलेक्ट कर लेता हूँ, पर आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज नज़र आ रही होंगी, तो इनमें से कोई भी कर सकते हैं। इस्लामी मोटिव, इस्लाम, इस्लामिक भी हैं और थ्री डी भी है। मैं इस्लामिक फ़िलहाल खोल देता हूँ, थ्री डी कह रहा था, चलो मैं इस्लामिक खोल के आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये इस्लामिक कैटेगरीज है, यहाँ पे आपको इस्लामिक बैकग्राउंड मिल जाएंगे। आप लोगों ने अक्सर फेसबुक पर और मुख्तलिफ़ जगहों पे इस्लामिक अहादीस वगैरह और अच्छी अच्छी बातें आप लोगों ने देखी होंगी। तो ऐसे बैकग्राउंड के ऊपर वो लिखते हैं, तो वो बैकग्राउंड ख़ुद नहीं बनाते, आप लोग ये बात ज़हन में रख लें। वो बैकग्राउंड कहीं ना कहीं से डाउनलोड करते हैं। बहुत कम डिज़ाइनर ऐसे होते हैं जो बहुत हाई लेवल प्रोफेशनल डिज़ाइनर होते हैं, जो अपने काम सारा मुकम्मल बैकग्राउंड वगैरह सारा कुछ खुद करते हैं, वरना ज़्यादातर जो है बैकग्राउंड बने बनाए कहीं ना कहीं से लोग उठाते हैं। तो दिखाने का मकसद ये है कि यहाँ से आप लोग बैकग्राउंड उठा सकते हैं। नीचे लोड करते जाएँ, आपको और भी मिल जाएंगे। इसी तरह ऊपर थ्री डी वाला ऑप्शन है, तो थ्री डी वाला ऑप्शन मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखें थ्री डी वाले फ्रेम वगैरह डिज़ाइन वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। लोड मोर करते जाएँ, आपको यहाँ पे थ्री डी वाला डिज़ाइन या एक दफ़ा इनको अच्छे तरीके से देख के ज़हन नशीन कर लें कि कौन कर कौन सा डिज़ाइन कौन सी कैटेगरी में कहाँ पे पड़ा है। और इनको आप टेक्सचर के तौर पे अगर आप पिक्सल लैब को इस्तेमाल करना जानते हैं तो यहाँ इसको इन इनको आप टेक्सचर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत अच्छे सारे डिज़ाइन बना सकते हैं। इसके अलावा ऊपर कलर वाली कैटेगरीज है, कैटेगरी नज़र आ रही होगी। यहाँ पे काफ़ी सारे कलर बैकग्राउंड आप लोगों को मिल जाएंगे। तो इसको भी मैं खोल के दिखा, फ़िलहाल ये व्हाट्सएप खुलने लगा था। तो जैसे इसको मैं खोलूँगा, यहाँ पे आपको जैसे ग्रेडियंट के बैकग्राउंड बने बनाए होते हैं, यहाँ पे आप ग्रेडियंट वाले कलर बैकग्राउंड मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे बैकग्राउंड ग्रेडियंट वाले मिल जाएंगे। अगर आपको ग्रेडियंट पता है तो, नहीं पता तो मैं दूसरे अल्फाज में, आसान अल्फाज में आपको बता दूं कि मिक्स कलर वाले बैकग्राउंड आपको यहाँ से आराम से मिल जाएंगे। मज़ीद इसके अंदर काफ़ी सारी कैटेगरीज़ हैं। ये होम वाला बटन दबा के आप लोग को मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसके अलावा बर्थडे वाली कैटेगरी है, ब्यूटीफुल है, कुरान वाली है, सनसेट वाली है और फ्लावर्स वाली है। तो फ़िलहाल मैं डबल एक्सपोजर वाली कैटेगरी आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर डबल एक्सपोजर मिलेगा, दो दो डबल डबल चीज़ें होंगी और बहुत ही खूबसूरत बैकग्राउंड होंगी। आप देखेंगे तो आप इंशाल्लाह खुश होंगे। तो फ़िलहाल ये भी नहीं खुल रही। तो मैंने आप लोगों को बताया कि बाज़ का मसला होता है, बाज़ कोई चीज़ खुल नहीं होती। फ़िलहाल मैं ऊपर से कोई और कैटेगरीज सिलेक्ट करता हूँ, हो सकता है वो खुल जाए। तो ये भी नहीं खुल रही। मैंने आप लोगों को बताया कि बाज़ औक़ात ऐसा मसला हो जाता है। तो फ़िलहाल मैं इसको बंद करके दोबारा जल्दी से खोल के आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये आप लोग सारे बैकग्राउंड देख लीजिएगा, जो आप लोग ढूंढते रहते हैं, पूछते रहते हैं, आपको नहीं मिलते, वो आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो आगे मैं आपको मज़ीद और चीज़ें दिखाता हूँ, इंशाल्लाह अब उम्मीद है चल जाएगी। ये अभी खुलने में थोड़ा वक्त लग रहा है। और तो दोबारा मैं एक दफ़ा न्यू डिज़ाइन वाला बटन दबा के, क्योंकि मुझे दोबारा सारा काम कर, करना पड़ रहा है। मैं वीडियो को स्किप नहीं कर रहा, यहाँ से काट नहीं रहा, चाहूँ तो काट सकता हूँ, लेकिन ये बताने का मकसद ये है कि बाज़ औक़ात लोडिंग नहीं होती, उसकी कई वजूहात हैं। या तो आपका इंटरनेट स्लो होता है, इंटरनेट स्लो ना हो तो फिर या तो आपका इंटरनेट स्लो होता है, ये होती है दूसरा, या अगर आपके मोबाइल में स्पेस कम हो तो फिर भी ये मसला होता है। उसके बाद आगे जो कैटेगरी है वो है पड़ी P N G images. P N G images उनको कहते हैं जिनका बैकग्राउंड ना हो। तो यहाँ पे आपको हज़ारों की तादाद पे इस्लामिक, पॉलिटिकल फ्रेम्स, बहुत सारे बैकग्राउंड मिल जाएंगे, इस्लामिक वगैरह और इंडियन, पाकिस्तानी बॉर्डर आपको मिल जाएंगे, एयरक्राफ्ट्स मिल जाएंगे वर्दे। फ़िलहाल मैं फ्रेम वाला खोल देता हूँ, होपफुली ये खुल जाए। तो ये खुल नहीं रहे, तो फ़िलहाल खुल नहीं रहे, तो मैं वैसे ही इसको डाउनलोड करके सिलेक्ट करता हूँ, तो आपको ये नज़र आ जाएगा बैकग्राउंड। अब जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, ये देखिए ये बैकग्राउंड और भी काफ़ी सारे वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा है तो बहुत ये मसला हो जाता है। दूसरा तरीका यही है कि आप उसको दबा दूँ तो खुल जाएगा, लेकिन अगर आपका फ़िलहाल मैं इसको डीसेलेक्ट करता हूँ या ऊपर से डिलीट कर देता हूँ, ख़त्म कर देता हूँ और यस कर देता हूँ। इसी तरह ऐड न्यू पे आकर यहाँ पे पी एन जीज पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी और पॉलिटिकल, इस्लामिक वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे काफ़ी सारी कैटेगरीज मौजूद हैं। तो फ़िलहाल ये नहीं खुल रही। बहरहाल लाइटिंग है, लाइटिंग की काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बैकग्राउंड हैं और ये देखें ये फ़िलहाल नहीं खुल रहा। तो इसका आसान तरीका, कोई भी तस्वीर के ऊपर मैं उंगली रख देता हूँ, तो जब डाउनलोड हो जाएगी तो वो आपको नज़र आने लग जाएगी। ये देखें अब यहाँ पे आ गई है। इसी तरह मैं आपको फ़िलहाल इसको छोटा करके यहाँ पे रख देता हूँ। इस तरह ऐड न्यू के के ऊपर आप पी एन जी इमेजेस, इनको आप लोग अपने कहीं पे सेव करके अपने मोबाइल में भी रख सकते हैं। फिर आपको बार बार यहाँ से इंटरनेट नहीं भी होगा तो आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। वो तरीका भी इंशाल्लाह मैं आपको इसी वीडियो में बता दूँगा। अब ये ऐप खुद ब खुद बंद हो गई, ये मसला भी इसके अंदर होता है क्योंकि ये ऑनलाइन ऐप है। बाज़ औक़ात जो यूज़र होते हैं, इस्तेमाल करने वाले लोग होते हैं, वो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसकी वजह से इसके ऊपर बोझ पड़ता है, तो ये बंद भी खुद ब खुद हो जाती है। अब ये खुद ब खुद बंद हो गई है तो ये मसला भी इसके अंदर हो सकता है। मैं हर चीज़ क्लियर बता रहा हूँ, बेशक वीडियो लंबी होती है तो हो जाए, लेकिन आप लोगों को हर बात का पता होना चाहिए। अगर आप खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता नहीं बल्कि अच्छी अच्छी बात है, अगर आप किसी को कोर्स करवाते हैं तो आप लोगों को इन पॉइंट्स का पता हो। दोबारा मैं पी एन जी इमेजेस जिनके बैकग्राउंड नहीं हो तो खोल देता हूँ। तो अब बंद हुई है, शायद अब ये खुल जाएँ। बंद करके एक दफ़ा हर चीज़ चलाने से खुल भी जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारे स्टिकर्स, बैजेस, फ़िलहाल मैं बैजेस खोल देता हूँ तो आप लोग बैजेस भी यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये भी नहीं खुल रहा तो इनमें से कोई तस्वीर फ़िलहाल मैं खोल देता हूँ।
ये देखें इस तरह के बैजेस हैं और इसको फ़िलहाल मैं यहाँ पर रख देता हूँ। फिर ऐड न्यू पे आ जाता हूँ और पी एन जी इमेजेस के ऊपर दबा देता हूँ और किसी तस्वीर के ऊपर उंगली रख के दबा देता हूँ। ये देखें एक और बैज आ गया। इस तरह ऐड न्यू के ऊपर फिर P N G background images के ऊपर मैं आपको सारी कैटेगरीज में दिखा दूँ। हो सकता है जब आपका इंटरनेट तेज़ हो या कोई मसला ना हो, फ़िलहाल मेरा इंटरनेट शायद स्लो चल रहा है, मैं इस्लामिक कैटेगरीज में आके आपको भी कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ, अगर खुल जाती हैं तो। नहीं भी खुलती तो मैं किसी तस्वीर के ऊपर भी उंगली रख देता हूँ। तो डाउनलोड ये देखें हो गई है, इंटरनेट तेज़ है, ये पीछे से कोई मसला है, ये देखें ये एक बैकग्राउंड आ गया है कैटेगरीज, ये देखें इस तरह का मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। उसके बाद दोबारा मैं ऐड न्यू के ऊपर आके पी एन जी इमेज के ऊपर और भी आपको काफ़ी सारी तस्वीरें डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। ये इसमें हर वो चीज़ मौजूद है जो आप लोग पूछते रहते हैं सर कहाँ से मिलेगी, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। मैंने ये कोई तस्वीर डाउनलोड कर दी, ये देखें ये मज़ार की तस्वीर है, ये यहाँ से मिल गई होगी, ठीक है। तो इस तरह के और भी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। फिर मैं ऐड न्यू वाला बटन जाके पी एन जी खोलता हूँ और इसके अंदर फ़िलहाल मैं नीचे आ जाता हूँ। ये देखें ये एक और चीज़ आपको मिल गई है। अच्छा, अगर आप लोग चाहें तो इनको पिक्सल लैब के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर जाने से पहले मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं, और इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि फिर, फिर भी क्लास में यहाँ पे काफ़ी सारी शेप्स मौजूद हैं, तो पी एन जीज़ के अलावा शेप्स जब आपने इनको बारी बारी देखेगा तो आपको फ़ायदा होगा। ये इश्तिहार के अंदर जो तस्वीर शक्लें इस्तेमाल होती हैं वो बैजेज़ वाली कैटेगरी के अंदर हैं। तो यहाँ पे आपको बैजेज़ वाली कैटेगरी के अंदर फ़िलहाल मैं कोई भी तस्वीर डाउनलोड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखें इस तरह का डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। इस तरह और भी काफ़ी सारी चीज़ें, फिर मैं आपको शेप्स के अंदर जाके कोई और वेडिंग तस्वीर वगैरह आप लोग, आप लोगों को शायद नज़र आ जाएँ जब आप लोग खोलें तो। ये देखें इस तरह का, इस तरह की हज़ारों चीज़ें आपको मिल जाएंगी और आप इनको अपने काम में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ़िलहाल वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन चलें कोई बात नहीं। इसके अलावा यहाँ पे स्पेशल टेक्स्ट वगैरह हैं, इसके ऊपर मैं इंशाल्लाह इनके ऊपर दोबारा एक दफ़ा फिर क्लास बना दूँगा जब ये इंटरनेट सही काम कर रहा होगा। अच्छा, इसके अलावा मैं अब आप लोगों को बता देता हूँ कि इनको लोगों को आप लोगों ने पिक्सल लैब के अंदर इस्तेमाल कैसे करना है। तो उसका बहुत ही आसान तरीका है। आपने ये जो नीचे बैकग्राउंड है, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड वाला बटन दबा देना। ये वाला बटन जैसे ही मैं दबाऊँगा तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा जो पीछे बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट हो चुका है। जब बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो यहाँ से सेव कर लें, ऊपर आपको सेव वाला बटन नज़र आ रहा होगा और यहाँ पे सेव इमेज वगैरह कर लें। अच्छा, उसके बाद आप लोगों ने करना क्या, यहाँ पे पिक्सल लैब है, इसको खोल लें।
इसको खोलने के बाद अब मैं फ़िलहाल ये जो टेक्स्ट है इसको ख़त्म कर देता हूँ और इसके अंदर इंपोर्ट आपको नज़र आ रहा होगा, यानी कि मैं एक तस्वीर को इंपोर्ट कर रहा हूँ गैलरी के अंदर से जो मैंने सेव की हुई है। ये तस्वीर मैं यहाँ से ले लेता हूँ। ये देखें, अब यहाँ पे मुझे हर चीज़ जो मैंने वहाँ सेव करके यहाँ पे बैकग्राउंड के बगैर ले आया हूँ, ये सारी मौजूद हैं। अब इनमें से मिसाल के तौर पे मैं ये वाला बैज मुझे चाहिए, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ ऐसे करके। अब मुझे सिर्फ यही बैज मिल गया। मज़ीद अगर आप कटिंग, ये देखें यहाँ से अगर कटिंग गलत हुई है तो दोबारा क्रॉप वाला बटन दबा लें और इसको थोड़ा सा ऊपर कर दें और ऐसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह अगर आपको कोई और चीज़ चाहिए तो आप लोग क्या करें, इसकी कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद दोबारा क्रॉप वाला बटन दबा लें और उसके बाद अब आपको क्या मिसाल के तौर पे नीचे वाली सिर्फ मस्जिद चाहिए तो उसको क्रॉप कर लें और इसको यहाँ पे ऐसे कर लें और टिक वाला बटन दबा लें यहाँ से, तो ये अब सिर्फ आपकी मस्जिद आ जाएगी। तो इस तरह आप लोग बारी बारी कोई भी चीज़ इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर मिसाल के तौर पे अगर आपको कोई चीज़ कटिंग करने में मसला आ रहा हो तो हम फ़िलहाल इसकी कॉपी ले लेता हूँ और यहाँ से मैं क्रॉप वाला बटन दबाता हूँ। अगर मिसाल के तौर पे अगर कोई चीज़ आपको क्रॉप करने में मसला आ रहा, मिसाल के तौर पे अब ये जो दो तस्वीरें मिल गई हैं तो इसका बहुत ही आसान तरीका है, इन दोनों को आप इरेज़ कर लें। अब इरेज़ वाला बटन आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। इरेज़र का मतलब है जैसे रबड़ होती है मिटाने के लिए, इसको यहाँ पे फुल कर लें और इसको बड़ा कर लें ऊपर से और ऐसे ऐसे मिटा दें आराम आराम से। बेशक आप लोग इसको बड़ा भी कर सकते हैं और मिटा के जो भी चीज़ आप लोग इस्तेमाल करना चाहें उसको कर सकते हैं। तो ये देखें इस तरह मिटी हुई, बाकी यहाँ पे जो चीज़ें थी वो मिट गई हैं। इस तरह भी आप आराम से कर सकते हैं। या दूसरा काम ये आप लोग कर लिया करें, जब वहाँ से आप बैकग्राउंड हटा के तस्वीर को सेव करते हैं तो उनको थोड़ा खुला खुला सेव किया करें ताकि हर चीज़ को क्रॉप करने में, कटिंग करने में आसानी हो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी और जो कमी बेशी होगी उसके लिए माज़रत। दोबारा इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि फिर बेहतरीन तरीके से समझाऊँ। क्लास नंबर फोर में दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।